नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ayurveda expert पर। दोस्तों, आपने अक्सर खेतों, बगीचों या आसपास के मैदानों में कई तरह की घास को उगते हुए देखा होगा। उसे हम एक साधारण घास समझकर उखाड़कर फेंक देते हैं, लेकिन वास्तव में वह कई रोगों की दवा है। आज हम बात कर रहे हैं दूधी घास की। इसका लैटिन नेम यूफोरबिया हिर्टा है। यह सांस की बीमारी की रामबाण औषधि है, जिस कारण इसे अस्थमा का पौधा भी कहा जाता है। दोस्तों, दूधी का जमीन पर ही फैलने वाला पौधा होता है। इसकी कई शाखाएं जमीन पर फैली होती हैं। इसके पत्ते थोड़े लंबे गोल होते हैं, जिस पर बैंगनी रंग के धब्बे होते हैं। पत्ते नीचे से हरे और ऊपर किनारों पर लाल दिखाई देते हैं। इसकी पत्तियों और टहनियों को तोड़ने पर उनसे लसलसा दूध निकलता है। इस कारण इस पौधे का नाम दूधी पड़ा है। दोस्तों, जिस जगह से पत्ते निकलते हैं उस जगह पर एक गुच्छा होता है। यह इसकी खास पहचान होती है। इस गुच्छे में हरे या गुलाबी फूल और फल होते हैं। फलों से जो बीज निकलते हैं वे सिकड़े हुए, नुकीले और चतुष्कोण होते हैं। दोस्तों, दूधी घास का पौधा दो प्रकार का होता है। एक छोटे पत्तों वाली दूधिया घास होती है, जिसे छोटी दूधी कहा जाता है। इसके पत्ते छोटे और हल्के लाल रंग के होते हैं। इसके फूलों का गुच्छा दूर से ही हम देखें तो लाल रंग का दिखाई देता है। इसके अलावा दूसरी होती है बड़े पत्तों वाली दूधिया घास। इसके पत्ते बड़े और हरे रंग के होते हैं। इन पर हल्के लाल रंग की लालिमा होती है। इन दोनों के गुण लगभग समान ही होते हैं। दोस्तों, दूधी को संस्कृत में दुग्धिका, शीता या क्षीरिका कहते हैं। इंग्लिश में अस्थमा वीड या थाइम लीव स्पर्ज कहते हैं। गुजराती में दोधक, बंगाली में केरई, पंजाबी में दोधक, मराठी में मोथी नाइटी कहते हैं। दोस्तों, आपके एरिया में इसे क्या कहते हैं हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कुछ औषधीय फायदों के बारे में। दोस्तों, दूधी अस्थमा की रामबाण औषधि है। दूधी की छोटी पत्तियों को पीसकर उनका पेस्ट बनाकर पानी डालकर उसका काढ़ा बनाएं। उस काढ़े को पीने से सांस का वेग, अस्थमा शांत हो जाता है। यह कफ को निकालती है, जिससे श्वास नलिकाओं का संकोच दूर होकर वह डायलेट हो जाती हैं। इसका अगला फायदा बालों में है। अगर आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं और इस कारण सर में गंजापन आ गया है तो दूधी का पेस्ट बालों की जड़ में सर पर लगाएं। इससे सिर की गंज मिटती है। दोस्तों, महिलाओं की सफ़ेद पानी की शिकायत में एक से दो ग्राम दूधी के पत्ते का पेस्ट इसमें शहद मिलाकर सेवन करने से लाभ होता है।
इसके अलावा पुरुषों के लिए दूधी वाजीकरण का काम करती है। दूधी के पंचांग को छाया में सुखा लें। सुखाकर इसका एक से दो ग्राम चूर्ण बना लें। उसमें शर्करा मिलाकर खाने से काम शक्ति बढ़ती है। दोस्तों, दूधी का अगला फायदा त्वचा रोगों में है। चर्म रोगों पर दूधी बहुत ही फायदा करती है। दूधी का रस दांत पर लगाने से बहुत फायदा होता है। जो लोग रात में अधिक मूत्र आने की शिकायत करते हैं या फिर जिन्हें सारे समय अधिक मूत्र आने से वह परेशान हैं, तो एक ग्राम दूधी की जड़ में पाँच ग्राम गुड़ और 500 मिलीग्राम जीरा चूर्ण मिलाकर सेवन करने से लाभ होता है। दोस्तों, कई बार काम करते वक्त हाथ में कांटा लग जाता है, वह बाहर नहीं निकल पाता है, तो उस जगह पर दूधी का दूध लगाने से कांटा जल्द ही निकल जाता है। दोस्तों, दूधी के प्रयोग में हमें सावधानी रखना चाहिए। ज़्यादा मात्रा में यह पेट में जलन करती है और हार्ट रेट कम करती है, इसलिए प्रयोग करते समय मात्रा का ध्यान अवश्य रखें। दोस्तों, यह थी पूरी जानकारी दूधी की पहचान और उसके फ़ायदों के बारे में। आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन ज़रूर दबाएं जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।